जय हिंद दोस्तों। तो आज हम फिर से कुछ मल्टीपल प्राइवेट स्कूलों से आई हुई टीचिंग और नॉन टीचिंग वैकेंसीज लेकर के आए हैं, जिसमें हम डिस्कस करेंगे काफ़ी रेप्यूटेड स्कूलों में आई हुई वैकेंसी, जिसमें हम सैनिक स्कूल के चार स्कूलों में वैकेंसी आई है और चारों ही स्कूल आपके डिफरेंट डिफरेंट स्टेट से हैं। तो अच्छी वैकेंसीज है, इसके बारे में कंप्लीट डिटेल्स इस वीडियो में देखेंगे, जहाँ पे आपको अच्छे खासे पर्क्स देखने को मिलेंगे, जिसमें आपको रेंट फ्री एकोमोडेशन की सुविधा मिलेगी, एनपीएस ग्रेचुटी और LTC, medical allowances, transport allowances, free child education, इस तरीके की सुविधाएं भी आपको देखने को मिलेगी। तो अच्छी वैकेंसीज है, आप इनके लिए जरूर अप्लाई करें। और भी कुछ वैकेंसीज है, बाल भारती पब्लिक स्कूल में वैकेंसी आई हुई है, एयरफोर्स स्कूल में वैकेंसी ओपन है अभी, और कुछ प्राइवेट स्कूल से। तो सभी जानकारी आपको इस वीडियो में देखने को मिलेगी। और इसी तरह से रेगुलर बेसिस पे हम टीचिंग और नॉन टीचिंग वैकेंसीज कवर करते रहते हैं गवर्नमेंट और प्राइवेट सेक्टर की। तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें रेगुलर बेसिस पे ऐसे ही अपडेट्स पाने के लिए, और टेलीग्राम चैनल ज्वाइन कर लें, लिंक उसका डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, वहाँ पे ये सारी वैकेंसीज हम पोस्ट कर देंगे, तो आप उसे देख लेंगे, ठीक है। तो देखिए, सबसे पहली वैकेंसी सैनिक स्कूल रेवाड़ी से आ रही है। ये वैकेंसी आपके हरियाणा से आ रही है, ठीक है, हरियाणा के डिस्ट्रिक्ट रेवाड़ी से ये वैकेंसी है, जहाँ पर कॉन्ट्रैक्चुअल स्टाफ की रिक्वायरमेंट है। देखिए, जिसमें आप देख सकते हैं contractual post for one year, एक साल का आपका ये जॉब होने वाला है। उसके बाद अगर एक्सटेंड किया जाता है तो फिर वो मैनेजमेंट के ऊपर में है। जिसमें आप वैकेंसी देखिए, सबसे पहले आपका टीजीटी सोशल साइंस की वैकेंसी है और ये एसटी कैटेगरी के लिए रिजर्व्ड है। इसमें आपकी सैलरी कंसोलिडेट यानी फिक्स होगी, जो कि sixty five thousand five hundred fifty four rupees होगी पर मंथ। और एज लिमिट इसके लिए इक्कीस से पैंतीस साल रखा गया है और एज कैलकुलेट करने के लिए कट ऑफ डेट है बारह अप्रैल दो हज़ार चौबीस। एजुकेशनल क्वालिफिकेशन आपसे मांगा जा रहा है कि आपने ग्रेजुएशन कर रखी हो या पोस्ट ग्रेजुएशन हो आपके पास कंसर्न सब्जेक्ट में, तो आप इसके लिए अप्लाई कर सकते हैं। विद बीएड भी होना यहाँ पर जरूरी है। साथ में सीटेट पेपर टू आपने क्वालिफाई किया है यानी तो कोई और टेट पास किया आपने किसी भी स्टेट का, तो भी आप इसके लिए अप्लाई कर सकते हैं। इंग्लिश और हिंदी में आप प्रोफिशिएंट हो, ठीक है, कोई एक्सपीरियंस नहीं चाहिए, Freshers इसके लिए अप्लाई जरूर करें, ठीक है, तो Freshers इसके लिए अप्लाई कर सकते हैं। अगली वैकेंसी देखिए, जो कि आर्ट मास्टर की वैकेंसी है, ये भी कॉन्ट्रैक्चुअल बेसिस पे है, ठीक है। और यहाँ पर ये वैकेंसी एक ही पोस्ट इसमें भी है और ये यूआर कैटेगरी के लिए है, और इसमें भी आपकी सैलरी sixty five thousand five hundred fifty four रहने वाली है और एज लिमिट इक्कीस से पैंतीस साल as on twelfth of April twenty twenty four. और क्वालिफिकेशन ग्रेजुएट मांगा जा रहा है विद ड्राइंग एंड पेंटिंग या आर्ट या fine art with minimum two years of full time diploma from an recognised institute, ठीक है। इसके बाद देखिए, इसमें भी सीटेट वगैरह डिजायरेबल है, मैंडेटरी नहीं है। Maximum age limit prescribed to a post shall be increased by five years in case of candidates belonging to the SC and ST and three years for the candidates, uh, candidates belonging to the OBC. ठीक है, तो अप्लाई करने के लिए क्या करना है आपको, interested candidates should apply to the principal Sainik School Rewari on the prescribed format available on school website. ठीक है, स्कूल की वेबसाइट पे आपको फॉर्मेट मिल जाएगा यानी फॉर्म मिल जाएगा, उसके थ्रू आप अप्लाई करेंगे along with the attested copies of certificates and testimonials mentioning percentage of marks from matriculation onwards. ठीक है, और passport size photograph including telephone या mobile number, email ID, cross bank draft of rupees five hundred. ठीक है, तो पाँच सौ रुपये का बैंक ड्राफ्ट लगेगा आपका, drawn in favour of principal Sainik School Rewari, payable at Rewari. ठीक है, आ, उसके बाद बयालीस रुपये का स्टैंप आपका ये भी लगेगा इसमें, तो पाँच सौ बयालीस रुपये आपके यहाँ पर लग रहे हैं fees. The candidates belong to the S C and S T will not require to pay any application fee. ठीक है, तो यूआर वाली जो सीट है उसके लिए ही बस आपको फ़ी पे करना है। लास्ट डेट अप्लाई करने के लिए आपकी क्या है, तो ट्वेल्थ ऑफ अप्रैल twenty twenty four है। ठीक है, तो ट्वेल्थ ऑफ अप्रैल twenty twenty four तक आप इसके लिए अप्लाई कर सकते हैं। शॉर्टलिस्टेड कैंडिडेट्स को फर्दर सिलेक्शन प्रोसेस के लिए बताया जाएगा और उनका सिलेक्शन होगा।
ठीक है, तो ये वैकेंसी है जो कि अगली वैकेंसी देखिए, ये भी सैनिक स्कूल संबलपुर उड़ीसा से आ रही है, ठीक है, ये वैकेंसी है और यहाँ पे भी कॉन्ट्रेक्चुअल जॉब ही है आपका, ठीक है। तो principal Sainik school Sambalpur Odisha invites application for the following post purely on contractual and temporary basis, जिसमें टीजीटी एसएसटी का यहाँ भी एक पोस्ट है और कॉन्ट्रेक्चुअल पोस्ट है और ये आपके यूआर कैटेगरी के लिए है। टीजीटी हिंदी का एक पोस्ट है और ये ये भी टेम्प्रेरी है और ये यूआर कैटेगरी के लिए है। ये भी अप्लाई करने के लिए देख सकते हैं आप यहाँ पर tentative date for written examination, class demo और skill trade and interview is twenty third of April twenty twenty four and twenty fourth of April twenty twenty four. Eligibility condition for applying this particular post will be downloaded from the school website. School की वेबसाइट से आप एलिजिबिलिटी कंडीशन डाउनलोड कर लेंगे कि क्या कुछ क्वालिफिकेशन मांगी जा रही है। लास्ट डेट अप्लाई करने के लिए बारह अप्रैल दो हज़ार चौबीस है, तो वैकेंसी लेटेस्ट है, न्यूज़पेपर में आई थी और इसके बाद आप इसके लिए अप्लाई कर सकते हैं। तो सैनिक स्कूल संबलपुर से ये वैकेंसी है। अगली वैकेंसी देखते हैं। तो एम्प्लॉयमेंट न्यूज़ में, एम्प्लॉयमेंट न्यूज़पेपर में आपको ये नोटिफिकेशन देखने को मिलेगा, जिसमें जो भी हमने डिस्कस किया सैनिक स्कूल संबलपुर उड़ीसा की जो वैकेंसी थी उसके बारे में। देखिए टीजीटी सोशल साइंस का जो पोस्ट था, जो इसमें एक वैकेंसी थी और यूआर के लिए यूआर के लिए रिजर्व थी, मतलब ये आ, सभी अप्लाई कर सकते हैं। इसमें फिफ्टी थाउजेंड फिक्स सैलरी यहाँ पर आपको प्रोवाइड किया जाएगा, ठीक है। और आपके पास क्वालिफिकेशन वही बैचलर्स होना चाहिए, ठीक है, और सी टेट आपने क्वालिफाई कर रखा हो, बी एड हो, और इक्कीस से पैंतीस साल एज लिमिट रखी गई है। First February twenty twenty four cut off date है, इस दिन से आपका एज कैलकुलेट किया जाएगा। जो सेकंड पोस्ट था टीजीटी हिंदी का था, ये भी टेम्प्रेरी बेसिस पे था पोस्ट, और यहाँ पे भी आपकी फिक्स सैलरी होगी, fifty thousand rupees per month की सैलरी है, और यहाँ पे भी bachelors with B Ed and C TET mandatory है, और इक्कीस से पैंतीस साल एज लिमिट रखी गई है, ठीक है। और अदर कंडीशन आपको यहाँ पर देखने को मिलेगा। करना क्या है अप्लाई करने के लिए आपको, तो application with attested copies of testimonials along with the non-refundable demand draft for an amount of rupees 500 for general, OBC and other candidates and rupees 250 for SC, ST candidates drawn in favor of Principal Sainik School Sambalpur, payable at State Bank of India, ठीक है, गौशाला ब्रांच। तो बाकी जो जानकारी है आप यहाँ से रीड कर सकते हैं। और लास्ट डेट है अप्लाई करने के लिए बारह अप्रैल 2024, तो आप तब तक अप्लाई कर सकते हैं, ठीक है। उसके बाद देखिए नीचे आएंगे तो बाकी जानकारी आपको देखने को मिलेगा। ये टेंटेटिव डेट है जो तीन फेज में आपका सिलेक्शन होना है, पहले रिटन टेस्ट होगा, फिर क्लास डेमो वगैरह में से कुछ हो सकता है, और उसके बाद आपका इंटरव्यू होगा, ठीक है। तो ये आपकी वैकेंसी आ रही है जो कि सैनिक स्कूल संबलपुर उड़ीसा से है। बाकी कंडीशंस आप आराम से रीड कर लेंगे, ठीक है। नेक्स्ट वैकेंसी देखते हैं। अगली वैकेंसी देखिए सैनिक स्कूल नैनीताल से वैकेंसी आ रही है, गोराखाल से ये वैकेंसी है, Sainik school Nainital. Applications are invited for the following post, जिसमें आप देखिए क्वार्टर मास्टर की एक पोस्ट है, ये यूआर के लिए है, रेगुलर बेसिस का पोस्ट है, यानी परमानेंट पोस्ट है, जिसमें आपसे एसेंशियल क्वालिफिकेशन बीए या बीकॉम मांगा जा रहा है। आपके पास बीए हो या फिर बीकॉम हो तो आप इसके लिए अप्लाई कर सकते हैं, और आपके पास पाँच साल का एक्सपीरियंस होना जरूरी है एज ए यूडीसी स्टोर्स और एज ए क्वार्टर मास्टर, ठीक है। या नहीं तो आप एक्स सर्विस मैन है तो भी इसके लिए अप्लाई कर सकते हैं। पे लेवल फाइव का पोस्ट होने वाला है, इनिशियल बेसिक पे twenty nine thousand two hundred rupees रहने वाला है, ठीक है। बाकी सारी जानकारी आपको यहाँ पर देखने को मिलेगी। सेवन सी पी सी के अकॉर्डिंग ये सैलरी होगा आपका, फिफ्टी ईयर्स एज लिमिट रखी गई है। अगला पोस्ट आपका पीजीटी केमिस्ट्री का है, दो वैकेंसी है इसमें, एक एससी के लिए है और एक ओबीसी के लिए है। ये कॉन्ट्रेक्चुअल पोस्ट है और इसमें आपके क्वालिफिकेशन मांगा जा रहा है वही मास्टर्स होना चाहिए, पीजीटी है तो मास्टर्स हो आपके पास, और विद बीएड तो आप इसके लिए अप्लाई कर सकते हैं। सारे Freshers इसके लिए अप्लाई करें, सीटेट यहाँ पर मैंडेटरी नहीं है।
क्योंकि ये कॉन्ट्रेक्चुअल पोस्ट है तो यहाँ पे आपको सैलरी फिक्स सैलरी मिलेगी fifty seven thousand rupees per month आपको यहाँ पर फिक्स सैलरी देखने को मिलेगी, एक्सेप्ट वेकेशन पीरियड। और रेंट फ्री एकोमोडेशन भी प्रोवाइड किया जाएगा स्कूल कैंपस में, और साथ में free meal with the cadets भी यहाँ पर प्रोवाइड किया जाएगा। एज लिमिट 21 से 40 साल है। इसके बाद अगला जो पोस्ट है वो टीजीटी इंग्लिश का है, इसमें एक पोस्ट है और वो ओबीसी के लिए है, और ये भी कॉन्ट्रेक्चुअल पोस्ट है। यहाँ बैचलर्स आपके पास होना जरूरी है कंसर्न सब्जेक्ट में विद सीटेट और बीएड। तो सीटेट पेपर 2 यहाँ पर क्वालिफाइड होना जरूरी है, इसमें ये मैंडेटरी है, डिजायरेबल में नहीं है, और बीएड भी यहाँ पर मांगा जा रहा है। पे की बात करें तो forty four thousand nine hundred rupees per month आपको यहाँ पर फिक्स सैलरी प्रोवाइड किया जाएगा with rent free accommodation in school campus and free meal with the cadets. 21 से 35 साल आपकी एज लिमिट रखी गई है। अन्य जो अलाउंसेस वगैरह आपको इसमें प्रोवाइड किए जाएंगे वो सारी चीज़ें आपको यहाँ पर मेंशन की हुई है, जिसमें रेंट फ्री एकोमोडेशन है, एनपीएस है, LTC, gratuity, medical allowance, transport allowance, subsidise schooling for 2 children as admissible, admissible for as per Sainik school society rules and regulation only for the regular vacancy, जिस जो कि क्वार्टर मास्टर की वैकेंसी है, ये सिर्फ रेगुलर पोस्ट वालों को मिलेगा। Eligible and interested candidates may apply with the complete biodata, one recent passport size photograph to the principal Sainik school, ठीक है, गोरखाल पोस्ट ऑफिस, ठीक है, district Nainital, along with the photocopies of marksheet, certificate, caste certificates, testimonials. Application complete in all respect must reach principal, ठीक है। तो आपको ये सेंड कर देना है सारी चीज़ एनवेलप में डाल के, और क्लियरली आप मेंशन करेंगे 21 दिन एडवर्टीजमेंट के पब्लिश होने के 21 दिन के भीतर आपको ये करना है, ठीक है। Uh, the interview for the said post will be carried out for eligible candidates for scrutiny of application on 30th day from the date of publication. तो जब आपका ये लास्ट डेट होगा, 21 दिन एंड हो जाएंगे, उसके 9 दिन बाद, यानी जिस दिन ये वैकेंसी पब्लिश हुई है उस दिन के 30 दिन, अ, डेज के बाद आपकी स्क्रूटनी कंप्लीट हो जाएगी। जो कैंडिडेट सेलेक्ट होंगे उनका फर्दर प्रोसेस के लिए नाम शॉर्टलिस्ट होगा। Only application received by post will be accepted. तो बाई पोस्ट आपको सारी चीज़ें सेंड करनी है। जो शॉर्टलिस्ट होंगे कैंडिडेट्स उनका इंटरव्यू होगा, प्रैक्टिकल टेस्ट होगा, सिलेक्शन प्रोसेस आगे बढ़ेगा, ठीक है। तो ये वैकेंसी आपकी आ रही है, अ, सैनिक स्कूल नैनीताल से, ठीक है। तो इस वैकेंसी के लिए जरूर अप्लाई कर दें। ये आपकी जो 23 से लेकर के 29, अ, मार्च 2024 की जो एम्प्लॉयमेंट न्यूज़ होती है उसमें ये वैकेंसी पब्लिश हुई थी, तो आप उस हिसाब से कैलकुलेट कर लें। 21 दिनों के भीतर आपको इसके लिए अप्लाई कर देना है। तो आप इसको क्रॉस चेक भी कर सकते हैं। ये वैकेंसी आपको एम्प्लॉयमेंट न्यूज़पेपर में मिल जाएगी, वैकेंसी लेटेस्ट है। अगली वैकेंसी देखते हैं। अगली वैकेंसी देखिए, ये बाल भारती पब्लिक स्कूल से वैकेंसी आ रही है। बाल भारती पब्लिक स्कूल के डिफरेंट डिफरेंट लोकेशन से वैकेंसीज अभी रेगुलर बेसिस पे आती जा रही है और सारी वैकेंसीज हमने कवर की है अपने चैनल पे, तो आप उनको भी चेक कर सकते हैं। बहुत सी वैकेंसीज अभी भी ओपन होंगी, तो आप उनको जी वीडियोस जाके देख सकते हैं। बाल भारती पब्लिक स्कूल के न्यू लोकेशन से वैकेंसी आ रही है। इस बार ये वैकेंसी मध्य प्रदेश से है। आ, लोकेशन आप देख लेंगे, खंडवा डिस्ट्रिक्ट से ये वैकेंसी है। पोस्ट आपके इस तरीके से है, जिसमें सबसे पहला पोस्ट अकेडमिक कोऑर्डिनेटर का है, जिसमें आपसे पोस्ट ग्रेजुएशन मांगा जा रहा है साइंस में, यानी तो इंग्लिश में या सोशल साइंस में, विद बी एड और मिनिमम 10 ईयर्स का एक्सपीरियंस, ठीक है। तो आप इसके लिए अप्लाई कर सकते हैं एकेडमिक कोऑर्डिनेटर के पोस्ट के लिए। असिस्टेंट टीचर का पोस्ट है, जिसमें इंग्लिश और सब्जेक्ट इंग्लिश और सोशल साइंस है, जिसमें आपके पास एम ए या एम एस सी हो और ये बी ए या बी एस सी हो, यानी बैचलर्स वाले भी इसके लिए अप्लाई कर सकते हैं विद मिनिमम सेकंड डिवीजन, कम से कम सेकंड डिवीजन हो with B Ed and CTET qualified, तो आप इसके लिए असिस्टेंट टीचर के पोस्ट के लिए अप्लाई कर सकते हैं।
थर्ड पोस्ट देखिए असिस्टेंट टीचर मॉन्टेसरी है और असिस्टेंट टीचर म्यूजिक है, स्पेशल एजुकेटर है। ये आपके पोस्ट हैं जिन पे वैकेंसी निकाली गई है। छठा पोस्ट देखिए आर्ट एंड क्राफ्ट टीचर है, school counsellor, physical education teacher और अकाउंटेंट। सभी के सामने रिस्पेक्टिव पोस्ट के सामने आपको क्वालिफिकेशन देखने को मिलेगी। इस तरीके से वैकेंसी है। Proficiency in English is a must. Accommodation आपको यहाँ पर प्रोवाइड किया जाएगा स्कूल प्रीमाइसिस में, इलेक्ट्रिसिटी, वाटर, मेडिकल फैसिलिटी, ये सारी चीज़ें आपको सब्सिडाइज रेट में आपको स्कूल में प्रोवाइड किया जाएगा। अच्छी वैकेंसी है। और जो पोस्ट नंबर वन है ये एक सीनियर एडमिनिस्ट्रेटिव पोस्ट है और इसके लिए सैलरी आपका नेगोशिएबल होगा, यानी यहाँ पे आपकी सैलरी गवर्नमेंट के नॉर्म्स के अकॉर्डिंग नहीं होगी, सिर्फ पोस्ट नंबर वन के लिए। और जो post number two to nine है उसके लिए एज लिमिट और पे स्केल सब कुछ जो एज पर रूल्स होते हैं गवर्नमेंट के रूल्स उसी के अकॉर्डिंग होने वाले हैं। तो अच्छी वैकेंसी है, आप इसके लिए जरूर अप्लाई करें। Candidates with experience, excellent communication skills, interest in co curricular activities and proficiency in computer will be preferred. आपको क्या करना है, विद इन टेन डेज आपको अप्लाई करना है थ्रू स्कूल वेबसाइट और through application forms available at school reception. Official website के थ्रू भी कर सकते हैं, यानी तो रिसेप्शन से फॉर्म लेके भी अप्लाई कर सकते हैं। हंड्रेड रुपीज़ की फ़ी है। तो ये वैकेंसी है, जो शॉर्टलिस्ट होंगे उनको इंटरव्यू के लिए कॉल किया जाएगा। अगली वैकेंसी देखिए, सैम इंटरनेशनल स्कूल से आ रही है वैकेंसी। ये न्यू दिल्ली से वैकेंसी है और sector twelve phase two Dwarka new Delhi से ये वैकेंसी है। यहाँ पर रिक्वायरमेंट है PGT English, PGT psychology, PGT physics और पीजीटी हिस्ट्री में, टीजीटी ऑल सब्जेक्ट्स में, PRT, NTT, art teacher, robotics, music, dance and instrument, special educator, admin officer, lab attendant, accountant, front desk manager, transport incharge, housekeeping incharge. Minimum three years का एक्सपीरियंस यहाँ पे मांगा जा रहा है। Walk in interview will be as per the following schedule, जिसमें सीरियल नंबर वन टू फाइव के जो पोस्ट है उसके लिए इंटरव्यूज आपका छब्बीस मार्च दो हज़ार चौबीस को है और सीरियल नंबर सिक्स टू फोर्टीन के जो पोस्ट है उसके लिए सत्ताईस मार्च दो हज़ार चौबीस को आपकी इंटरव्यू शेड्यूल्ड है। टाइमिंग रहेगी nine A M to two P M के बीच में। अगर आप ये इंटरव्यू अटेंड नहीं कर सकते तो आप अपना रिज्यूम सेंड कर दें इस मेल आईडी पर, jobs at the rate S A M I S dot in इस मेल आईडी पर। लास्ट वैकेंसी जो कि एयरफोर्स स्कूल की वैकेंसी आई हुई है और यहाँ पे आपको रेगुलर पोस्ट भी देखने को मिलेंगे, ठीक है। तो यहाँ इस वैकेंसी के बारे में डिटेल्स देख लेते हैं। एयरफोर्स स्कूल बमरौली से ये वैकेंसी है, जहाँ पर पीजीटी फिजिकल एजुकेशन का रेगुलर पोस्ट है, टीजीटी इंग्लिश का रेगुलर पोस्ट है और इसके बाद TG TGT physical education teacher ये भी रेगुलर पोस्ट है, health wellness teacher regular post है, एनटीटी रेगुलर पोस्ट है, पीजीटी इंग्लिश कॉन्ट्रेक्चुअल पोस्ट है आपका यहाँ पर, जिसमें thirty five thousand per month fix salary आपको प्रोवाइड किया जाएगा। पीजीटी हिस्ट्री का कॉन्ट्रेक्चुअल पोस्ट है और स्पेशल एजुकेटर की रिक्वायरमेंट है, कोचेस की वैकेंसी, म्यूजिक टीचर है, डांस है। इन सभी पोस्ट के लिए अप्लाई करने के लिए आपको ये प्रयागराज उत्तर प्रदेश से ही वैकेंसी है, बाई पोस्ट आपको अप्लाई करना है, ठीक है। आ, तो थर्टी मार्च ट्वेंटी ट्वेंटी फोर इसके लिए लास्ट डेट है अप्लाई करने के लिए, तो आप इसके लिए अप्लाई कर सकते हैं। एनवेलप में आप क्लियरली मेंशन करेंगे कि इस पोस्ट के लिए आप अप्लाई करना चाहते हैं। सारी जानकारी आपको यहाँ पर मेंशन की हुई है, आप इसे देख सकते हैं। एजुकेशनल क्वालिफिकेशन, एज क्राइटेरिया, सब कुछ आपको ऑफिशियल वेबसाइट पर मिल जाएगा। आपको एनवेलप में सारे डॉक्यूमेंट्स और जो फॉर्म है वो सारी चीज़ें फिल करके डालनी है और उसे आप सबमिट कर देंगे स्कूल के रिसेप्शन पे, या नहीं तो आप बाई पोस्ट सेंड कर सकते हैं। तो ये कुछ वैकेंसीज थी। Thank you.